नमसकार दोस्तों, आप देख रहे हैं करंबूवी टीवी, और आपको देश दुनिया की खबरे बताते हैं, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, अगर मैं बात करूँ तो उतराखंड में एक आज की अगर चर्चा की विश्य की बात करूँ तो आज एराशन काड भी एक का विशे बनावा है उत्राखंड हो या यूपी हो अब जिस तर्ज पर यूपी चल रहा है उसी तर्ज पर उत्राखंड भी चल रहा है जिस तरह से यूपी के अंदर बुल्डोजर चल रहा है तो उत्राखंड के अंदर भी कई जगह बुल्डोजर चल रहा है अब बुल्ड कर दें वरना उनके खिलाफ कारवाई होगी फायर भी लॉज होगी और जो राशन या जो चीज़ें उन्होंने ले लिये हैं उसकी रिकबरी भी होगी मेरे साथ आज बहुत जुद हैं करन छेतरी जी जब पूर्ती अधिकारी हैं और उनसे जानेंगे कि किस तरह की कारवाई ह होगी क्या कारक्रम है और कितने लोगों ने कारड को सरेंडर करा है और अगर वो 31 तारीक तरह कर पाते तो फिर उसके बाद क्या प्रोसेस सरकार का चलेगा सिर्फ कारवाई होगी यह बाते ही हैं या फिर धरातल में भी काम हो रहा है जी करें चेतरी जी आपका स्वागत है किस तरीके का यह राशन कार्ड के साथ यह अभी हान चलना है कैस किस तरह का इसमें बुल्डोजर चलेगा यह अभी वर्तवान में 31 मही तक राशन कार्ड सरेंडर कराने के लिए दिशान दिया गये हैं अगर किसी बोक्ता उन दौरा अगर राशन कार्ड सरेंडर नहीं किय जाता है जिनकी इंकम पंदर जार से अधिक हो गई है और पांस लाग से अधिक हो गई है पंदर जार से अधिक जिसके उनको पीला रासन कार्ड इसू होता है और पंदर जार से कम वाले को सपीद होता है यदि अगर पंदर जार से अधिक आगर वर्तवान में हो गई हो तो सरेंडर किये जा चुके हैं और उनको कैंसिल कर दिया गया है और पंदरा कार्ड उसके सफवाई के जम्मा कर दिया गया है उनको निरिस्तिकरान प्रवान बातर जमा कर दिया है। सत्यापन कर सुरूव उसमें अवश्यक करवाई चलाब और यहीं सब्सक्ति चाहिए को उनके फ़्रसन प्रवाय कि वहाल जाए उनके ق्राव था कि बटे चाहिए चनलों लोगों रैकि सब्सक्राम किया तरह कि यहेंग्धकускर। डंडा कसा जाएगा कि छिकंजा कसा जाएगा कि जिन लोगों ने इनके दोब्ञां पर्माण पत्र बन्वा करके यह अपना आविधन किया गया है और अब दूर्ण जब यह आविधन करेंगे तो फिर दौर यह तैसिल से अपना जो आविधन पत्र बनता है उसको बनवा कि रासन कार्ड जहांच आप इनन पत्र के साथ जमा करेंगे और नहीं जात रासन कार्ड बनाते से हमें घर में जाके वेरिफिकेशन करें तब जारी किया जाएगा यह देखिए मैं करन छेती जी से ने बताया कि 31 माई के बाद अगर आपने अपन दिखेँ मैं की बात करें तो आछ उस समय जो प्रोशेस चल आ ओंलाइना सट भी भन रहे है और यह प्रोशेस चल रहा है तो क्या अजो गरीब लोग है गरीबी रेखा से नीचे लोग हैं उनको किस तरीके की आप सुभदा दे रहे हैं इस समय हम दे रहे हैं सरकार ने अभी परदानमंत्री गरामिन अन खाद्यान यूजने के अंतर गैद्विन को पांच किलो खाद्यान दिया जा रहा है फिरी में परती यूनिट और एने फैसे का रेगुलर जो होता है वो भी पांच किलो परती यूनिट खाद्यान दिया जा रहा है जो हमने देखा कि पन्नी चुगने वाले लोग हैं दूसरे परदेशों से आ रहे हैं बहुत सारे करीब लोग हैं लेकिन अभी तक रासन कार्ड भी नहीं बन पाएं कि तो क् कि जो रासन कार्ड वाली प्रकेरिया कैसे सरल होगी तो रासन कार्ड में तो आजकल जो हमारा ऑनलाइन का वो है उसमें आधार कार्ड सबसे मस्टे बिना आधार के तो और थंडिकेशन ही नहीं हो पाता है जब आधार कार्ड वोटर आईडी या उसमें पैन कार्ड आधार नहींai नहीं सकता तो खाता तो चाहिए चाहिए और आधार बलकुल मस्ट है अब जिस तिर्थ राशन आघा डाले आ रहे हैं चावल आ सब को GAS बान दी गई है तो क्या बंद हो गE? आपके माध्यम से मैं सभी रासन कार्ड भॉक्ताओं को भी अपील करूँगा कि अपना राषन कार्ड समय से सरेंडर कर दें और सभी विकरेताओं को उसके अधिकारियों की दिशंदेतिस्कर अनुसर चले ये देखे बहुत शांदार बात कहीं कि ये जो ग्रेन डीलर जिसे कहते हैं राशन की दुकान होती है वगर वो भी अबेद रूप से अगर इस तरह के से राशन बाठते में नजर आएंगी उन पे भी कारवाई होगी और आपको हिदायत दी गई है एक निवेदन भी करा गया है कि 31 तारीक से पहले आप अगर आपका अगर आप उस मानक में नहीं आते हैं तो अपना राशन कार्ट सरेंडर कर दें और जिससे कि आपके खिलाफ कोई भी कारवाई नहों अन्य था डिपार्टमेंट को आपके खिलाफ एफायर लॉज़ करानी पड़ेगी और रिकवरी के लिए भी आपके खिलाफ एक यह उनका हक लेकिन जो लोग उस मानक से बहार आ गहें उनको अपने आप से जैसे पिछली बार आगर उसकी बात करें गैस स्वूरीन और कि सब्सीडि़ी की बात करें तो बहुत सारे लोगों गैस उलेन विभार सब्सूरी की छोड़ दी, इसी तरीके आपसे निवेदाने के राशन कार्ड अगर आप मानक में नहीं आते तो अपने राशन कार्ड को सिलिंडर करें जैन दोस्तों